Hello friends, welcome to safe study. आप सभी का स्वागत है आपकी अपनी सेफ स्टडी फैमिली में। आज के स्पेशल वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने जा रहे हैं करंट अफेयर और स्टैटिक का अति महत्वपूर्ण टॉपिक जो कि सभी परीक्षाओं के लिए इक्वली इंपॉर्टेंट है। हम डिस्कस करेंगे द एकेडमी अवार्ड 2022, जिसे हम मोस्ट पॉपुलरली ऑस्कर अवार्ड के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, इसके अंदर हम इन्हें जो सत्रह कैटेगरी है हमारी ऑस्कर की, सभी डिटेल में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले जानते हैं जो प्रति आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हो, तो ये हमारी 13.5 इंच की प्रति है, जिसका वजन वेट 8.5 पाउंड, बात करें केजी में, किलोग्राम में, तो 3.856 किलोग्राम होता है इसका वेट। ये प्योर गोल्ड की बनी होती है, जो कि जो winner है हमारा उसको दी जाती है। ठीक है, और यदि हम बात करें इस वीडियो के अंदर हम क्या डिस्कस करने जा रहे हैं, तो हम डिस्कस करेंगे कंप्लीट लिस्ट जो winner है ऑस्कर अवार्ड 2022 के, सत्रह की सत्रह कैटेगरी हम इसके अंदर डिस्कस करेंगे। ठीक है, उसके अंदर हम डिस्कस करेंगे बेस्ट फिल्म का अवार्ड, बेस्ट पिक्चर का अवार्ड किसे दिया गया है। ठीक है, जैसे ड्यून हो गई तो ड्यून को जैसे best cinematography, best film editing, best music, best sound, best production design और विजुअल इफेक्ट, इसके छह अवार्ड दिए गए हैं। सबसे ज़्यादा अवार्ड ड्यून ने जीते हैं, इसे डिस्कस करेंगे। इसके अलावा देखेंगे बेस्ट एक्ट्रेस का award, best actress in supporting role में किसे दिया गया है। इसके अलावा देखेंगे बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड किसे दिया गया है, बेस्ट एक्टर इन मेल या फिर best supporting actor in male किसे दिया गया है। ठीक है, तो ये भी डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंदर। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले देखेंगे हम ऑस्कर अवार्ड 2022 के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट तथ्य। जैसे बात करें, यह लॉस एंजलिस के डॉल्बी थिएटर में 2022 के जो ऑस्कर है उनकी घोषणा की गई थी। ठीक है, जैसे बात करें सबसे पहले पहली बार पहली बार उन्नीस सौ उनतीस में जो हमारा डगलस फेयर बैंक है उसके द्वारा द हॉलीवुड रिजोल्ट होटल में इसका आयोजन किया गया था। तो 1930 में ये उस टाइम पे इसका जो प्रकाशन है वो रेडियो वगैरह पर नहीं किया गया था। तो स्टार्टिंग में जब ये स्टार्टिंग हुई थी उन्नीस सौ उनतीस में, उसके एक साल बाद 1930 में पहली बार रेडियो पे प्रकाशन किया गया था और उन्नीस सौ तिरपन में जाके इसका प्रकाशन टेलीविजन पे होना स्टार्ट हुआ है, जो हमारे ऑस्कर या द अकेडमी अवार्ड है उनका। ठीक है, बात करें ये जो पहले कैटेगरी थी तब बारह थी, आज ये सत्रह कैटेगरी में दिए जाते हैं। आपसे पूछ लिया जाए, क्योंकि स्टैटिक के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाता है कि सबसे पहले जो हमारा बेस्ट एक्टर का अवार्ड है वो किसे दिया गया था, तो बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया था हमारा समिल जैमगिलिंग्स को। कब? हमारा जो स्टार्टिंग में जब इसकी स्टार्टिंग हुई थी तभी दिया गया था। तो बेस्ट एक्टर का अवार्ड सबसे पहले हमारा किसे दिया गया था? एमिल जेमिंग्स को। ठीक है, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा यदि हम बात करें, ये जो संस्करण है ये चौरानवा संस्करण है। ठीक है, इससे पहले आपने यदि करंट के पॉइंट टच में हो आप, तो बानवे नंबर का जो हमारा ऑस्कर था जो बेस्ट मूवी का अवार्ड मिला था वो मिला था पैरासाइट को 9 फरवरी 2020 को। उसके बाद जो तिरानवे नंबर का ऑस्कर था वो मिला था नोमैडलैंड को बेस्ट मूवी का। और इस बार जो मिला है वो हम डिस्कस करेंगे किसे मिला है, कोडा को मिला है, तो वो हम डिटेल में आज डिस्कस कर ही लेंगे। तो ये चौरानवे नंबर का संस्करण था, ये आपको याद रखना है, ठीक है। ये क्यों दिया जाता है, किस फील्ड में दिया जाता है, तो यह फिल्म व्यवसाय से जुड़े सर्वश्रेष्ठ डायरेक्टर मतलब कि निर्देशकों, कलाकारों, लेखकों व टेक्नीशियन को दिए जाने वाला प्रतिष्ठित सालाना पुरस्कार है, जो कि एनुअली हर साल दिया जाता है, ठीक है। और यदि बात करें इसका ऑब्जेक्टिव, इसका मेन ऑब्जेक्टिव जो उद्देश्य है वो है सिनेमा क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठ व्यक्तियों को सम्मानित करना, ठीक है। तो वो आप इसके नाम से और इसके काम से भी समझ सकते हो, ठीक है। उसके बाद यदि हम बात करें कुछ फैक्ट हमारे इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है, जैसे बात करें हमारा इंडिया, भारत को सबसे पहले जो ऑस्कर अवार्ड है कब मिला, तो ये मिला था उन्नीस सौ तिरासी में। आप जानते होंगे जो हमारे भानु अथैया हैं उन्हें कॉस्ट्यूम डिजाइन के लिए मिला था, जिसके जो डायरेक्टर थे वो थे रिचर्ड एंटीबरो, जो गांधी मूवी है उसके लिए दिया गया था, आपको पता होगा, स्टैटिक में भी ये पूछा जाता है, ठीक है। इसके अलावा आपसे पूछ लिया जाए कि जो ऑस्कर में नामित भारतीय मूवी है तो चार है मेनली, वैसे तो बहुत गई हैं लेकिन चार मेनली आपको याद रखनी है। जैसे मदर इंडिया आपने सुना होगा उन्नीस सौ सत्तावन में जो हमारे तीसवें नंबर के ऑस्कर थे उसमें नामित हुई थी, ठीक है, महबूब खान की थी ये मूवी। उसके बाद दूसरी मूवी हमने देखी होगी आपने इसके अंदर, तो वो थी हमारा सलाम बॉम्बे, ठीक है। इसके अलावा लगान, हमारी गली बॉय अब नामित हुई थी, ऑफिशियल रूप से नहीं कह सकते लेकिन नामित हुई थी, नॉमिनेटेड हुई थी, ठीक है। तो ये याद रखने। इसके अलावा गए तो बहुत हैं भारत के, जैसे सत्य जो रे थे हमारे, जिन्हें बाद में जाके मरणोपरांत हमारा जो लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड है वो दिया गया था, उनकी भी तीन मूवी गई थी नॉमिनेशन के लिए, ठीक है। ऐसी कमल हसन जो हमारे साउथ के बहुत बेस्ट एक्टर हैं, उनकी भी सात मूवी गई हैं, हमारे आमिर खान की पांच मूवी गई हैं, लेकिन ऑफिशियली इनमें से एक मूवी है बस लगान, ठीक है। इसके अलावा सलाम बॉम्बे, स्लमडॉग मिलेनियर और हमारी जो मदर इंडिया है, ये गई हैं बस ऑफिशियली। तो ये आपको याद रखना है इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। फिर उसके बाद हम बात करें जो हमारा ये जो अवार्ड फंक्शन है ये किसके द्वारा होस्ट किया गया था 2022 का, ठीक है। तो ये हमारा रेजिना हॉल, एमी शूमर और वाडा, ये तीन फीमेल कॉमेडियन है, इनके द्वारा इसे होस्ट किया गया था, ठीक है। किसको? हमारा जो 2022 का हमारा ऑस्कर अवार्ड है इसको होस्ट किया गया था। इसके अलावा आपको याद रखना है कुछ important fact Oscar award, the Academy award के बारे में। ऑस्कर अवार्ड को ही हम क्या बोलते हैं, अकेडमी अवार्ड या अकेडमी पुरस्कार के रूप से भी जाना जाता है। इसके अलावा बात करें, यह अवार्ड हर साल Academy of Motion Picture Arts and Science द्वारा दिया जाता है, ठीक है। तो इसी एकेडमी द्वारा हमारा उन्नीस सौ बानवे में जो सत्यजीत रे हैं इनको मरणोपरांत लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया था। तो इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इस एकेडमी का नाम आपको याद रखना है, ठीक है, जिनकी तीन मूवी हमारी नॉमिनेशन के लिए गई थी कहाँ पे, ऑस्कर में, ठीक है। तो सत्यजीत रे, पहले हैं, पहले और लास्ट ही मानो अभी तो। ठीक है तो कौन है हमारे लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड पाने वाले? सत्यजीत रे, उन्नीस सौ बानवे में दिया गया था। किसके द्वारा? Academy of motion picture arts and science के द्वारा ही। ठीक है, इसके द्वारा ही हमारा ऑस्कर प्रदान किया जाता है। बात करें इसकी शुरुआत तो 1927 से हुई थी, पहली बार उन्नीस सौ उनतीस में दिया गया और उन्नीस सौ उनतीस में भी जो डगलस फेयर बैंक है इसके द्वारा द हॉलीवुड रिजवोल्ट होटल में इसका आयोजन किया गया था। सबसे पहले 1930 में पहली बार रेडियो पे प्रकाशन हुआ था Oscar award, the academy award का। उसके बाद उन्नीस सौ तिरपन में जाके हमारा टेलीविजन पे इनका प्रकाशन होना शुरू हुआ है। ठीक है, तो ये फैक्ट आपको जो एक तरीके से स्टैटिक फैक्ट है इससे रिलेटेड, ये आपको याद रखने हैं। और जो ये प्रतिमा आपने स्क्रीन पे दिख रही होगी आपकी पे, इस प्रतिमा को भी एक पर्टिकुलर नाम दिया गया। ये प्योर गोल्ड की बनी हुई होती है, जिसकी मैंने हाइट बताई थी अभी 13.5 इंचेज और वेट इसका 3.85 केजी। ठीक है, तो इसका एक पर्टिकुलर नाम होता है। ठीक है, तो ये होता है अकेडमी अवार्ड ऑफ मेरिट। ठीक है, इस अवार्ड को बोला जाता है अकेडमी अवार्ड ऑफ मेरिट। ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। अब बात करते हैं हमारे जो 2022 में अवार्ड मिले हैं उन्हें। तो Best supporting actress का जो अवार्ड मिला है वो सबसे अच्छी सह नायिका, सह अभिनेत्री का जो अवार्ड मिला है वो मिला है हमारी एरिना डी बॉस को। किस मूवी के लिए? वेस्ट साइड स्टोरी के लिए। ठीक है, तो एरी, एरियाना देबॉस इनको दिया गया है ये अवार्ड, आप स्क्रीन पे देख सकते हो अपनी पे, ये हैं एरियाना देबोस। उसके बाद हमारा नेक्स्ट अवार्ड की बात करें तो नेक्स्ट अवार्ड है हमारा Best coustume design का। ठीक है, तो सर्वश्रेष्ठ पोशाक डिजाइन का जो अवार्ड है वो दिया गया हमारा क्रूएला जेनी बेवन के लिए, क्रूएला को। ठीक है, तो ये Best coustume design है, देख लो आप कैसे कॉस्ट्यूम है इनका। ठीक है, यदि भारत में होती ये आईफा वगैरह में तो पहले ही अवार्ड फंक्शन से बाहर ही रोक लिया जाता है इन्हें कि मिल गए आपके नॉमिनेशन की, की winner की छोड़ो, आपको अंदर ही नहीं जाने दिया जाता। पता ना क्या पहन रखा है, समझ ही नहीं आ रहा। दो हज़ार इक्कीस, इक्कीस छोड़ो, इक्कीसवीं सदी की सुल्तान रजिया सुल्तान लग रही है ये। मिल गया, कोई दिक्कत नहीं, हमें एग्जाम के पॉइंट ऑफ याद रखना है। ठीक है, तो Best coustume design का अवार्ड मिला है इन्हें। उसके बाद नेक्स्ट अवार्ड है हमारा Best sound. ठीक है, सर्वश्रेष्ठ ध्वनि, तो इसका अवार्ड या बात करें बेस्ट ओरिजिनल स्कोर का अवार्ड, इसके अलावा सर्वश्रेष्ठ जो मूल स्कोर है इसका, और Best film additing का अवार्ड, बेस्ट cinematography का अवार्ड, Best production design और बेस्ट विजुअल इफेक्ट, ये छः के छः अवार्ड एक ही मूवी को मिले हैं, जिसे 10 नॉमिनेशन दिए गए थे हमारा ऑस्कर 2022 के अंदर। बात करें सबसे ज़्यादा नॉमिनेशन किसके लिए दिए गए थे? The power of the dog के लिए दिए गए थे 12 नॉमिनेशन। उसके बाद 10 नॉमिनेशन थे हमारे ड्यून के लिए, लेकिन सबसे ज़्यादा जो अवार्ड जीते हैं वो इस मूवी ने जीते हैं, जिसने छः के छः अवार्ड जीते हैं, ड्यून। ठीक है, तो ड्यून मूवी के लिए 10 नॉमिनेशन थे और सबसे ज़्यादा अवार्ड विनिंग जो मूवी है वो यही थी ड्यून। ठीक है, तो आपको याद रखना है, बाकी कुछ याद हो ना हो, लेकिन बेस्ट जो मूवी है ये ड्यून और एक कोडा, ये दो दो मूवी से रिलेटेड जितने भी फैक्ट हैं वो आपको याद रखने हैं। सारा जितना भी हमारा ऑस्कर है कंप्लीट कवर हो जाएगा इन दो मूवी के साथ ही। ठीक है, तो best sound, best original score, best film editing, best cinematography, best production design, best visual effect, ये छः के छः अवार्ड गए हैं ड्यून को। जैसे बात करें बेस्ट cinematography, तो इसका अवार्ड जो दिया गया है इंडिविजुअल रूप से वो ग्रे फ्रेशर को दिया गया है। आपसे पूछ लिया जाए Best film additing का अवार्ड तो जॉय वॉकर को दिया गया है। किस फ़िल्म के लिए? ड्यून के लिए। म्यूज़िक ओरिजिनल स्कोर का तो हेंस जीमर को दिया गया है। किसके लिए? फ़िल्म ड्यून के लिए। आपसे पूछ लिया जाए Best sound का तो मैक रुथ और हमारा मैस्ट मैगीन के साथ तीन और होंगे मतलब कि टोटल पाँच थे, इन्हें दिया गया है ड्यून के लिए। Production design का तीन लोग हैं, आपको नाम याद नहीं रखना। फिर उसके बाद विजुअल इफ़ेक्ट के लिए चार लोगों को दिया गया है, उसका भी हमें नाम लिखना ज़रूरी नहीं था, यहाँ पे इस पर मेंशन नहीं किया क्योंकि वो पूछा नहीं जाएगा। लेकिन इतना याद रखना है कि छः सबसे ज़्यादा अवार्ड हमारे किसको दिए गए हैं? ड्यून को। उसके बाद बढ़ते हैं हम नेक्स्ट अवार्ड की तरफ़ तो नेक्स्ट अवार्ड है हमारा, उसके बाद बेस्ट एडेप्टेड स्क्रीन प्ले, इसे बोलते हैं बेस्ट राइटिंग का अवार्ड। तो ये जो कोडा की डायरेक्टर और राइटर हैं, हमारी सैन हेडर, इसको दिया गया है। तो कोडा के लिए किसको दिया गया है? सैन हेडर को। ये डायरेक्टर भी हैं कोडा मूवी की, ठीक है, जिसे Best Picture का अवार्ड मिला है और उसकी राइटर भी हैं, ये याद रखना है आपको। तो कोडा बहुत इंपॉर्टेंट मूवी है क्योंकि best actor in supporting role जो हमारे ट्योर कुटसूर हैं, उनको दिया गया है Best actor supporting role, ये भी कोडा के लिए मिला है। Best Picture का अवार्ड कोडा को दिया जाएगा। और Best director मतलब डायरेक्टर और राइटिंग किसके द्वारा करी गई है इसकी? सैन हेडर के द्वारा। उन्हें बेस्ट राइटिंग मतलब कि एडेप्टिंग एडेप्टेड स्क्रीन प्ले का अवार्ड दिया गया है, वो आप देख सकते हो। ये है हमारी कौन? सैन हेडर, ठीक है। उसके बाद बात करें हम नेक्स्ट अवार्ड की, तो हमारा नेक्स्ट अवार्ड है इसी के अंदर बेस्ट ओरिजिनल स्क्रीन प्ले। तो ये दिया गया है हमारा Belfast के लिए, हमारा केनेथ ब्रेनेक को। तो Belfast के लिए किसको? केनेथ ब्रैनेक को दिया गया बेस्ट ओरिजिनल स्क्रीन प्ले का अवार्ड, ठीक है। तो आप देख सकते हो अपने स्क्रीन पे। उसके बाद नेक्स्ट अवार्ड की बात करें तो हमारा नेक्स्ट अवार्ड है Best animeted शॉर्ट्स का। किसके द्वारा जीता गया है? The windshield wiper के द्वारा, ठीक है। तो ये जीता गया है Best animeted शॉर्ट्स का अवार्ड। उसके बाद नेक्स्ट अवार्ड की बात करें हमारा इसके अंदर, तो वो हो जाएगा बेस्ट live action शॉर्ट। तो ये दिया गया है long good bye, the long good bye को, ठीक है। आप देख सकते हो अपने स्क्रीन पे, ये थी हमारी मूवी कौन सी? The long good bye. इसे दिया गया बेस्ट live action शॉर्ट्स का। उसके बाद नेक्स्ट अवार्ड की बात करें ऑस्कर 2022 के अंदर, तो Best supporting actor. तो Best supporting actor, जैसे हमने देखा था ना Best supporting actress का स्टार्टिंग में पहला अवार्ड, उसके बाद Best supporting actor का अवार्ड पूछा है इसमें, तो ये दिया गया हमारा ट्रॉय कॉत्सुर को। किसके लिए? उसी मूवी के लिए, कोडा के लिए, जिसे हमारा Best Picture का अवार्ड भी मिला है, बेस्ट एडेप्टेड स्क्रीन प्ले का भी अवार्ड हुआ है, जिसकी डायरेक्टर और राइटर कौन है? सैन हेल्डर। याद रखना है आपको। Best supporting actor की बात करें तो किसे मिला है हमारा ट्रॉय कॉत्सुर को कोडा मूवी के लिए, ठीक है। तो कोडा और ड्यून दोनों मूवी बिल्कुल याद होनी चाहिए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। इसके बाद बात करें हम best makeup and hair style की, तो best makeup and hair style का अवार्ड जो मिला है वो मिला है the eye of Tammy Faye, the eye of Tammy Faye के लिए दिया गया है best makeup and hair style का अवार्ड। उसके बाद यदि बात करें हम next award best animated feature film, तो बेस्ट animeted feature फिल्म का मिला है एनकैंटो को, जो कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो। ये है हमारी एनकैंटो एनिमेटेड मूवी है, ये शॉर्ट मूवी, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट अवार्ड जो 2022 के जो हमारे ऑस्कर अवार्ड है, उसके अंदर दिया गया बेस्ट documentary feature. ठीक है, इसी फीचर के अंदर हमारी भारतीय मूवी भी नामित हुई है 2022 में, नॉमिनेटेड हुई थी। ठीक है, उसका नाम था राइटिंग विद द फायर, लेकिन अवार्ड नहीं जीत पाई। ठीक है, तो ये भी याद रखना है आपको भारत के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो जीता जिसने वो थी समर ऑफ सोल। तो समर ऑफ सोल को बेस्ट documentary feature का अवार्ड मिला है, ठीक है, हमारे ऑस्कर 2022 के अंदर। उसके बाद नेक्स्ट अवार्ड की बात करें तो वो है बेस्ट documentary शॉर्ट्स। तो बेस्ट documentary शॉर्ट्स का अवार्ड किसने जीता है? The queen of basketball, basketball की रानी ने जीता है बेस्ट documentary शॉर्ट्स का अवार्ड। उसके बाद हमारा नेक्स्ट अवार्ड की बात करें तो नेक्स्ट अवार्ड है बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग, जो कि यही अवार्ड हमारे जो ए आर रहमान है उन्होंने जो हमारा इक्कीसवां एकेडमी अवार्ड है 2009 का, उसके अंदर जो स्लम डॉग मिलेनियर है उसके लिए best original song, best original score का अवार्ड जीता था, जो किसके द्वारा डायरेक्ट की गई थी? डैनी बॉयल के द्वारा। ठीक है, उसके अंदर एक अवार्ड और मिला था 2009 हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है इक्कीसवां जो एकेडमी अवार्ड है, क्योंकि उसमें भारत ने बहुत सारे अवार्ड जीते हैं। दो तो हमारे ए आर रहमान ने, एक जीता था बेस्ट साउंड मिक्सिंग के लिए। ठीक है, साउंड इंजीनियर थे रसूल पुटकुटी, इनके द्वारा जीता गया था। ठीक है, तो ये तीन अवार्ड मिले थे 2009 के ऑस्कर अवार्ड के अंदर। तो ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि यदि पहले ऑस्कर की बात करें तो पहला हमारा उन्नीस सौ तिरासी में मिला था भानु अथैया को कॉस्ट्यूम डिजाइन के लिए, जो हमारी गांधी है जिसका रिचर्ड स्टैनबरो ने निर्देशन किया था उस मूवी के लिए। ठीक है, तो आप इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से भी चीज़ों को याद रखो, क्योंकि यही पूछे जाते हैं एग्जाम के अंदर स्टैटिक के पॉइंट ऑफ व्यू से। बात करें बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग का अवार्ड इस बार किसे मिला है? नो टाइम टू डाई को मिला है। ठीक है, तो नो टाइम टू डाई को बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग का अवार्ड मिला है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट अवार्ड की बात करें तो वो है बेस्ट international feature film. सारी जो कंट्री है बस इसी में पार्टिसिपेट करती है, सबसे ज़्यादा कंपटीशन इसी फील्ड में होता है। जो हमारी जितनी भी मूवी गई है, बात करें हम स्लम डॉग मिलियनर की, या बात करें हम सलाम बॉम्बे, लगान, या फिर हमारी जो मदर इंडिया पहली मूवी थी, ठीक है, जो नामित हुई थी ऑस्कर के अंदर उन्नीस सौ सत्तावन में, तीसवें ऑस्कर के अंदर, ये सभी इसी के अंदर कम्पीट करती हैं। तो बेस्ट international feature का अवार्ड मिला था इस बार ड्राइव माई कार, जो कि कैसी मूवी है, हमारी जापानी मूवी है। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट अवार्ड है हमारा बेस्ट एक्ट्रेस। ठीक है, जैसे कि हमने देखा था बाद में, जैसे हमारे यहाँ आईफा वगैरह होते हैं तो उसमें स्टार्टिंग में जो नॉर्मल नॉर्मल से अवार्ड है वो दिए जाते हैं, लेकिन सस्पेंस बनाए रखते हैं लास्ट तक, लास्ट में देते हैं best actress, best actor, best director, best movie का अवार्ड। तो यही सीक्वेंस यहाँ पे बेस्ट एक्ट्रेस आ जाता है। अब आते हैं बिल्कुल इंपॉर्टेंट सारे दो मूवी आपको याद रखनी है, ड्यून और दूसरी कोडा, उससे रिलेटेड जितने भी तथ्य हैं वो याद रखने हैं। इसके अलावा जो ये चार अवार्ड हैं ये जरूर याद होने चाहिए। बेस्ट एक्ट्रेस का सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड जेसिका चेस्टेन को मिला है, किसके लिए? The eye of Tammy Faye के लिए। ठीक है, आप देख सकते हो स्क्रीन पे ये है हमारी सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री जेसिका चेस्टेन। उसके बाद नेक्स्ट अवार्ड है हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट, वो है बेस्ट एक्टर। तो बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया। Best actor, actor in supporting role पूछा जाए तो वो थे हमारे ट्योर कोत्सुर, लेकिन बेस्ट एक्टर तो सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पूछा जाए आपसे तो वो है Will Smith, King Richard movie के लिए मिला है, पहला अवार्ड है इनके लाइफ का ऑस्कर। ठीक है, तो किसको दिया गया? Will Smith को बेस्ट एक्टर का अवार्ड, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना है।
उसके बाद नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट हो जाएगा हमारा Best Director, ठीक है, सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का अवार्ड जो मिला है वो मिला है हमारा जैन कैंपियन को। किसके लिए? The power of dog के लिए। तो जैन कैंपियन को कौन सा अवार्ड मिला है? Best Director का, the power of dog के लिए। सबसे ज़्यादा नॉमिनेशन थे the power of dog के, चौदह नॉमिनेशन। उसके बाद दस नॉमिनेशन हमारे ड्यून के, लेकिन सबसे ज़्यादा जीते किसने? ड्यून ने। कितने? छः अवार्ड जीते हैं ड्यून ने, ठीक है। किसका? Best cinematography, best film editing, best music, best sound, best production design और विजुअल इफेक्ट, ये सभी ड्यून ने जीते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। फिर उसके बाद Best Director देखा, ठीक है, तो the power of dog के अंदर ये है हमारी डायरेक्टर जिनका नाम क्या है? जैन कैपियन। उसके बाद नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट जो हमारा अवार्ड आ जाता है, ठीक है, नेक्स्ट और लास्ट अवार्ड, तो Best Picture, तो ये जो Belfast है ये गलती से लिख गया है, तो Best Picture का अवार्ड, बेस्ट मूवी का अवार्ड मिला है हमारा कोडा को, ठीक है। तो कोडा के बारे में और भी फैक्ट बताए थे, जैसे कि हमने बहुत सारी चीज़ें डिस्कस की हैं कोडा के बारे में। जो उनकी डायरेक्टर और राइटर हैं हमारी सैन हेडर, उनको दिया गया है बेस्ट adapted screenplay, मतलब कि बेस्ट राइटिंग का अवार्ड। इसके अलावा best actor in supporting role में जो है हमारे, जो आप देख सकते हो ट्योर कोत्सूर को दिया गया है। और Best Picture का अवार्ड भी किसे दिया गया है? हमारा कोडा मूवी को दिया गया है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। तो ये हमने सभी जितने भी हमारे इंपॉर्टेंट अवार्ड या टोटल अवार्ड सत्रह जो हमारी कैटेगरी है उनमें जिस जिसको अवार्ड दिया जाता है, ठीक है, वो हमने सभी करंट के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस किया। इसके अलावा जो हमारा इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ें इंपॉर्टेंट हो सकती थी वो भी हमने इसके साथ ही करंट के साथ ही स्टैटिक की चीज़ें भी हमने कवर कर ली। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा, ठीक है। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।